नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजकिशोर। News Tak पर राजनीति के आज के अंक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जब राजनीति पर आपसे बात करने जा रहा था तो सोच रहा था कि ये विषय उठाऊं या ना उठाऊं, क्योंकि ये विषय ऐसा है क्योंकि भारतीय गौरव से जुड़ा है, भारतीय युवा शक्ति से जुड़ा हुआ है, और जिनको आप हीरो मानते हैं, जो तमाम देश के युवा युवतियों, किशोरों के लिए प्रेरणा के स्रोत होते हैं, आप अपने आप में शक्तिपुंज होते हैं, उनके बारे में बात हो रही। जब वो बेसहारा असहाय दिखाई पड़ने लगे और राजनीति या राजनीतिज्ञों की आपसी खींचतान में वो मोहरा बन रहे हों और वो सफर कर रहे हों, तो ये थोड़ा सा कष्ट पहुंचाता है। जी, आप ठीक समझे, बात कर रहा हूं मैं जिस तरीके से भारतीय उन पहलवानों की जिन्होंने तमाम विदेशी पहलवानों के रिंग में छक्के छुड़ा दिए, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर वो भारतीय पहलवान जंतर मंतर पर बैठे हुए हैं, इस सर्दी पर बैठे हुए हैं, जब उनको जिम करना चाहिए, कसरत करनी चाहिए, जब मेडल के लिए पसीना बहाना चाहिए, तो वो यहाँ पर कंबल ओढ़कर, अलाव जलाकर मीडिया के सामने और प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, खेल मंत्री सबसे न्याय की गुहार कर रहे हैं। ये थोड़ा कष्टप्रद है, क्योंकि जब तमाम अंतर्राष्ट्रीय खेलों में, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धाओं में, ओलंपिक से लेकर एशियाड तक, राष्ट्रमंडल खेलों तक और तमाम प्रतियोगिताओं में जब वो मेडल लेकर आते हैं तो हमारा सीना चौड़ा होता है, मस्तक गर्व से उठ जाता है। लेकिन उनको इस तरीके से बैठे देखना अपने आप में कष्टकारी है। आरोप है कि जो भारतीय कुश्ती संघ है उसके जो अध्यक्ष हैं, छह बार के सांसद बृजभूषण शरण सिंह, वो काफी बाहुबली हैं। उन पर जब पहली बार सांसद बने थे तब चौंतीस मुकदमे हुआ करते थे। उनका परिचय देना जरूरी है क्योंकि एक स्वाधीनता सेनानी के परिवार से भी वो आते हैं। जब आडवाणी जी की रथ यात्रा निकली उस समय वो गोंडा, चूंकि अयोध्या से जुड़ा हुआ इलाका है, वहां पर वो उसके कर्ता धर्ता थे, प्रबंधक थे। उसके बाद उनका ग्राफ बढ़ा और बृजभूषण शरण सिंह जब एक बार चुनाव केवल हारे हैं, एक बार जब वो जेल गए तो उन्होंने अपनी पत्नी को बना दिया। अभी उनका जो बेटा है वो विधायक है, बाकी जिला पंचायत सदस्य में उनके परिवार के तमाम लोग हैं। करीब पचास से ज्यादा विद्यालय महाविद्यालयों में वो जुड़े हुए हैं, या ये कहा जाए कि उसके वो कर्ता धर्ता है।
तो ज़ाहिर है, जनता से के बीच से चुनाव जीत कर आ रहे हैं और मैंने आपकी उनकी ये पहचान आपको बताई थी कि वो काफ़ी मतलब चौंतीस मुकदमे थे तो मतलब बाहुबली भी ठीक ठाक है। और वैसे उनकी शुरुआत जो हुई थी कैरियर की, वो कुश्ती लड़ा करते थे और फिर कुश्ती के आयोजन ही करवाया करते थे। तो उस मामले में भी ऐसा नहीं कि कुश्ती से उनका कोई लेना देना नहीं था। राजनीतिक कुश्ती में तो वो पारंगत है, लेकिन उससे पहले इस कुश्ती में हुए। और साथ ही जो अपराध की दुनिया में जिसको बाहुबलियों का जो राजनीति में प्रवेश हुआ है, उसमें ब्रजभूषण शरण सिंह एक बड़ा नाम माने जाते हैं। खैर, ये सब तो उनकी खासियत रही। अब ये खासियत किस तरीके की है, इस पर मेरी चर्चा का विषय आज ये नहीं है। लेकिन जब बजरंग पूनिया और vinesh phogat और साक्षी जैसे पहलवान जब बैठे हुए हैं जंतर मंतर पर तो बात करना ज़रूरी हो जाता है कि आखिर राजनीति के सामने कैसे ये पहलवान हथियार डाल देते हैं, आखिरी दम तक लड़ते हैं, पूरा पसीना छोड़ देते हैं, कई बार चोट लगती है, मसल खिंचती है, हड्डी टूटती है, लेकिन ये हार नहीं मानते हैं। पर यहाँ पर वो बेसहारा दिखाई पड़ रहे हैं। बिल्कुल जिसको कहा जाए कि न्याय की भीख मांगते दिखाई पड़ रहे हैं। मतलब जो अपने बाहुबल से हम लोगों का उत्साहवर्धन करते हैं, हमारी भुजाएँ जिनको देखकर फड़कती हैं, वो इस तरीके से यहाँ पर जो है बैठे हुए हैं, जो लग रहा है कि बिल्कुल पूरी तरीके से इनका कोई नाम लेवा नहीं है और मतलब इनकी, इनके साथ कोई न्याय करने वाला नहीं है। आखिर ये स्थिति क्यों होती है? ब्रजभूषण शरण सिंह के साथ साथ में निश्चित तौर पे जो खेल मंत्रालय, उस पर भी बात होगी कि आखिर ये दिनों से अगर चलता चला आ रहा था तो खेल मंत्रालय क्या कर रहा था? वैसे मैं एक बात कहूँ कि अनुराग ठाकुर जो इस समय सूचना प्रसारण मंत्री भी हैं और उनके पास युवा एवं खेल मंत्री भी हैं, काफी कुछ चीजें अभी कही और खासतौर से प्रधानमंत्री ने एक दिन पहले ही जो है किस तरीके से खेलों को लेकर बात की और खेलो इंडिया और तमाम लोग को लाने की बात की, लेकिन वो यहाँ पर बैठे हुए, जाहिर है मौका मिला है तो जयराम रमेश जो कांग्रेस के मीडिया डिपार्टमेंट के इंचार्ज हैं, उन्होंने भी ताबड़तोड़ एक लिस्ट गिना दी है किस तरीके से जो है बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का नारा देने वालों के राज में कैसे बेटियों के साथ में उन्होंने तमाम लिस्ट गिना दी है कि किस तरीके से यहाँ पर उनके साथ अनाचार हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। और खेलों को लेकर भी जो थे उसको लेकर भी प्रश्न उठे। देखिए, राजनीति तो होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन बात क्या सिर्फ इतनी सीधी सी है क्या? बुरा तब ज्यादा लगता है और ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि ये पहलवान भी कई बार ऐसा लगता है कि यह खिलाड़ी जो नेशनल हीरो हैं वो भी कई बार राजनीति का मोहरा बनते हैं। ब्रजभूषण शरण सिंह में तमाम कमियाँ हैं, तमाम उनका मैंने रिकॉर्ड दिखा दिया, उनके तमाम फोटो वायरल हुए किस तरीके से लोगों को थप्पड़ मार रहे हैं, बाकी उनका जो आपराधिक पृष्ठभूमि है इसमें कोई दो राय नहीं है, वो कितने सक्षम है इसमें भी कोई दो राय नहीं है, और जिस तरीके से वो व्यवहार करते हैं उसको लेकर भी तमाम बातें हैं। लेकिन जब बात आ जाती है यौन शोषण की, और वो भी जो हमारी लड़कियाँ अखाड़े में जाकर बड़े बड़े दिग्गजों को चित कर देती हैं, लड़कों से लड़कर यहाँ तक पहुँची हुई हैं, प्रैक्टिस की है, उसके बाद फिर वो उन्होंने देश और दुनिया में अपना नाम किया है। वो आखिर अभी इस समय टाइमिंग क्या है, ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है, क्योंकि मैं जब आपसे कह रहा हूँ राजनीति की बात तो ब्रजभूषण शरण, अनुराग ठाकुर, इन सब की बात करना जरूरी है, तो आखिर इसके पीछे क्या है इस पर भी बात करना बहुत जरूरी है। खेलों का क्यों नहीं भला हो पाता है पूरी तरीके से देश में, प्रतिभाएँ बहुत हैं, ये भी समझने की बात है। इन पहलवानों से भी एक सवाल है, हालाँकि इसको मैं ज्यादा नहीं खींचूँगा, कि अगर कुश्ती संघ ये कह रहा है कि आप नेशनल टूर्नामेंट लड़ें, नेशनल, जिससे लोगों की प्रैक्टिस हो और जो उनमें ज्यादा अच्छे लोग हैं वो और उभर कर आए, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है, उनको एक प्रिविलेज लगता है कि जब अंतर्राष्ट्रीय मेडल उन्होंने जीते हैं तो उनकी सीधे एंट्री हो जाए तमाम अंतर्राष्ट्रीय गेमों में, ये उनकी मांग होती है। इसकी मेरिट पे अभी मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन निश्चित तौर पर अगर वो नेशनल गेम में हिस्सा लेंगे तो जो नए लड़के लड़कियाँ हैं उनको और ज्यादा उत्साहवर्धन होगा और सीखने को मिलेगा और निश्चित तौर पर हो सकता है कि उनमें से और ज्यादा प्रतिभाएँ सामने आ जाए, क्योंकि खेल में रिजर्वेशन नहीं हो सकता किसी तरीके से। अब इसके बाद आगे करें, ये क्या सिर्फ बृजभूषण शरण सिंह की बात है या कहीं इसके पीछे उत्तर प्रदेश और हरियाणा के बीच में जो एक खींचतान है कुश्ती महासंघ को लेकर, क्योंकि देखिए इसमें कोई दो राय नहीं कि कुश्ती में नाम हरियाणा के छोरे छोरियाँ ही कमा रहे हैं। उत्तर प्रदेश से इतने लोग निकल कर नहीं आते जितने हरियाणा से निकल कर आते हैं। हरियाणा छोटा सा राज्य है, निश्चित तौर पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलों में उनका दबदबा रहता है। लेकिन जब कुश्ती महासंघ की जब बात आती है तो इसके चुनाव अगले महीने होने वाले हैं, उससे ठीक पहले इस तरीके की बातें आती हैं, आरोप लगते हैं और यह भी बात सामने आती है कि पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा के भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पुत्र दीपेंद्र हुड्डा भी यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं। अब कुश्ती महासंघ के चुनाव से पहले जब ये सब बातें आती तो एक तो खिलाड़ियों के अपने हित की हाँ हमें अब नीचे न लड़ना पड़े लोगों से, क्योंकि जो जहाँ पर है वो उसको काबिज रहना चाहता है और उस काबिज रहने के चक्कर में वो दूसरे को मौका नहीं देना चाहता है। तो ये सिर्फ राजनीति में नहीं है, खेलों की राजनीति भी इससे बहुत ज्यादा विचित्र है और बहुत ज्यादा कड़ी है। इसका मैं खुद शिकार भी कह सकता हूँ और ये भी कह सकता हूँ कि इसका प्रत्यक्षदर्शी भी रहा हूँ। तो इसमें कोई दो राय नहीं कि ऐसा नहीं है कि पूरी तरीके से सब कुछ वहाँ पर भी पाक साफ है, लेकिन ये जो नेशनल हीरो हैं इनका इस तरीके से बैठना, इस स्थिति में जाना निश्चित तौर पर किसी भी मुल्क के लिए और खासतौर से भारत जैसे देश के लिए जो भावनाओं में बहता है, जो अपनी गर्वोक्ति और अपने बच्चों की सफलता पर बहुत ज्यादा इतराता है और वही उसकी अपनी उपलब्धि होती है। और खेलों में वैसे भी हम दुनिया के मुकाबले बहुत अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो ये एक और घटना है जो ये बताती है और जताती है कि किस तरीके से राजनीति होती है और ये मामला उठाया जाता है। क्योंकि ये आपको याद करना जरूरी है कि किस तरीके से सुशील कुमार को जब ओलंपिक में जाने को नहीं मिला था और नरसिंह यादव उसको जब नरसिंह यादव का जब चयन हो गया तो वो डोप टेस्ट में फंस गया था, वो सोनीपत में उस समय प्रैक्टिस कर रहे थे, उसको लेकर भी तमाम सवाल उठे थे। तो ये जो कुश्ती रिंग के अंदर लड़ी जाती उससे कहीं ज्यादा ये जो बाहर दांव पेच चलते हैं, जो हमारे खेल और खिलाड़ियों को बर्बाद कर रहे हैं, इस पर अंकुश लगाना ज्यादा जरूरी है। और तब ये ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है जबकि खासतौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खेल नीति को लेकर और खेलो इंडिया और जो तमाम चीजें इस तरीके से शुरू की, उसके बाद भी अगर ये सब चीजें नहीं रुक पा रही हैं तो ये निश्चित तौर पर एक बड़ी असफलता है पूरे सिस्टम की, पूरी व्यवस्था की। और ये देखना जरूर होगा कि जिस तरीके के गंभीर आरोप अगर लगे हैं तो इसमें मुझे लगता है कि सबसे पहले तो बृजभूषण शरण सिंह जिन पर ये आरोप लगे हैं उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन ये प्रश्न जरूर है कि इससे पहले क्या इस तरीके की कोई शिकायत हुई थी, कोई एफआईआर हुई थी, ये इस समय क्यों आया है, ये सवाल जरूर उठेगा, क्योंकि कई बार इन सब चीजों का दुरुपयोग भी होता है। लेकिन ये जो सामने जंतर मंतर पे हमारी कुश्ती बैठी हुई है, ये निश्चित तौर पे राजनीति का इससे कोई गौरव नहीं बढ़ता है। यहां पर राजनीति अपने आप को शर्मसार करती नजर आती है। तो आज राजनीति में इतना ही, फिर होगी कल आपसे मुलाकात। नमस्कार।